हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल BeSuccessPlus में। और आज हम पढ़ने वाले हैं geography का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, भारत की नदियाँ। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, इसलिए आज हम इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे और सभी ऑप्शंस को क्लियर करते हुए चलेंगे। ठीक है दोस्तों, बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का सेशन। हमारा पहला क्वेश्चन है, हिमालय पार की नदियां हैं। Option A Sutlej, Sindhu, Ganga. Option B Brahmaputra, Sindhu, Sutlej. Option C Brahmaputra, Sindhu, Ganga. Option D Brahmaputra, Sutlej, Ganga. तो दोस्तों, हिमालय पार की नदियां का मतलब है जिनका उद्गम हिमालय से न होकर हिमालय के ऊपर से है, हिमालय पार से है, हिमालय को पार करने करके जो नदियां भारत में आई हैं। तो ऐसी कौन सी नदियां हैं? तो सतलज, सिंधु, सतलज का मानसरोवर झील, सिंधु का मानसरोवर तिब्बत में, गंगा का, लेकिन गंगा का हमारा गंगोत्री से हुआ है। तो इसमें तीन ऑप्शंस में गंगा है, ऑप्शन बी में नहीं है। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलज, यह नदियां हिमालय पार की नदियां हैं। तो इन नदियों के एक बार देख लेते हैं जिनका उद्गम कहाँ से हुआ है। तो पहली है ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत में मानसरोवर झील से हुआ है और जिसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में है। और ब्रह्मपुत्र नदी की कुल लंबाई 2900 किलोमीटर है। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है और जैसे ही ये अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम दिहांग पड़ जाता है और असम में इसे ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से पुकारा जाता है। और जब यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम जमुना हो जाता है। ठीक है दोस्तों, इसकी सहायक नदियां हैं दिबांग, लोहित और कामेंग, मानस, तीस्ता, इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। और दोस्तों, माजुली जो द्वीप बनता है वह असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर ही बनता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देख लेते हैं सिंधु नदी। सिंधु नदी का उद्गम स्थल है तिब्बत में मानसरोवर झील के पास, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास। इसका मुहाना अरब सागर में पड़ता है, पाकिस्तान में।
लंबाई, इसकी लंबाई 2880 किलोमीटर है। इसकी सहायक नदियां देख लेते हैं, सतलज, चिनाब, रावी, व्यास, झेलम। ठीक है दोस्तों, और भी इसकी सहायक नदियां हैं गिलगिट, काबुल, कुर्रम। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट देख लेते हैं गंगा। हमारी गंगा का उद्गम स्थल गंगोत्री के पास गोमुख हिमानी से हुआ है और इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में है। गंगा की लंबाई 2525 किलोमीटर है, 2525 किलोमीटर। गंगा नाम कब पड़ा? देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी नदी के संगम से गंगा नाम पड़ा। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। इसकी सहायक नदियां हैं यमुना, सोन, रामगंगा, सरयू, कोसी, गंडक, महानदी, गोमती, घाघरा। ठीक है दोस्तों, इसमें नेक्स्ट देख लेते हैं हम। नेक्स्ट है हमारा सतलज नदी, जिसका उद्गम तिब्बत में मानसरोवर झील के पास राकस ताल से हुआ है और जिसका मुहाना चिनाब नदी है। मतलब यह सतलज नदी चिनाब नदी में आकर मिल जाती है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से नदियों की लंबाई का सही अवरोही क्रम कौन सा है? Option A Brahmaputra, Ganga, Godavari, Narmada. Option B Ganga, Godavari, Brahmaputra, Narmada. Option C Brahmaputra, Narmada, Godavari, Ganga. Option D Ganga, Brahmaputra, Godavari, Narmada. इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए ब्रह्मपुत्र, गंगा, गोदावरी और नर्मदा। तो ब्रह्मपुत्र और गंगा को तो हम ऊपर देख चुके हैं, यहाँ देख लेते हैं गोदावरी नदी को। तो गोदावरी नदी का उद्गम स्थल पश्चिमी घाट में त्र्यंबक पठार से है और इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में है। गोदावरी नदी को दक्षिण की गंगा या वृद्ध गंगा भी कहते हैं। इसकी सहायक नदियां हैं बाणगंगा, प्राणहिता, इंद्रावती, सबरी, मांजरा इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे बड़ी नदी है। भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे बड़ी नदी है। Option A Ganga, option B Brahmaputra, option C Krishna, option D Godavari. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गंगा। यहाँ आप सोच रहे होंगे कि ब्रह्मपुत्र सबसे बड़ी नदी है। दोस्तों ब्रह्मपुत्र भारत में ब्रह्मपुत्र भारत में केवल 916 किलोमीटर ही लंबी है। भारत की सीमा में ब्रह्मपुत्र नदी 916 किलोमीटर ही लंबी है और जबकि गंगा नदी 2525 किलोमीटर लंबी है भारत में। ठीक है दोस्तों, यहाँ हम गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी और गोदावरी को देख चुके हैं। कृष्णा नदी को देख लेते हैं। कृष्णा नदी, इसका उद्गम स्थल पश्चिमी घाट के महाबलेश्वर पर्वत से हुआ है। इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी है। इसकी सहायक नदियां हैं कोयना नदी, पंचगंगा, दूधगंगा, तुंगभद्रा, घाटप्रभा, मालप्रभा, मूसी, भीमा आदि इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा जलधारा को किस नाम से जानी जाती है? Option A Padma, option B मेघना, option C Jamuna, option D Tsangpo. Ganga और ब्रह्मपुत्र नदी की संयुक्त धारा, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी मेघना। गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा को मेघना नदी के नाम से जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे अधिक नौगम्य दो नदियां हैं। ऑप्शन ए कावेरी और गोदावरी, ऑप्शन बी गंगा और ब्रह्मपुत्र, ऑप्शन सी गंगा और सिंधु, ऑप्शन डी ब्रह्मपुत्र और यमुना। दोस्तों यहाँ नौगम्य नदियाँ, नौगम्य नदियाँ किससे कहते हैं? जो नदियाँ गहरी, चौड़ी और बारहमासी होती हैं और यह नदियाँ किसी बाधा से मुक्त होती हैं। इनकी गहराई और चौड़ाई बहुत अधिक होती है, उन्हें नौगम्य नदियाँ कहते हैं। तो इसका सही आंसर होगा हमारा गंगा और ब्रह्मपुत्र, ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित नदियों में से भारत में किस पर सबसे लंबा सड़क सेतु है?
भारत में किस पर सबसे लंबा सड़क सेतु है? ऑप्शन ए सोन नदी, ऑप्शन बी नर्मदा नदी, ऑप्शन सी गंगा नदी, ऑप्शन डी महानदी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी गंगा नदी। तो गंगा नदी पर सबसे बड़ा सड़क सेतु है जिसका नाम महात्मा गांधी सेतु है, जो बिहार में स्थित है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः स्थित है। ऑप्शन ए नेपाल और तिब्बत, ऑप्शन बी तिब्बत तथा सिक्किम में, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश तथा तिब्बत में, ऑप्शन डी उत्तराखंड तथा तिब्बत में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उत्तराखंड तथा तिब्बत में। गंगा नदी का उद्गम उत्तराखंड में गंगोत्री के पास है और ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत में मानसरोवर झील के पास है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम स्थान भारतीय क्षेत्र में नहीं है? Option A Mahanadi, option B Brahmaputra नदी, ऑप्शन सी रावी नदी, ऑप्शन डी चिनाब नदी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ब्रह्मपुत्र नदी। तो दोस्तों यहाँ महानदी को देख लेते हैं। महानदी सेहवा पर्वत श्रेणी छत्तीसगढ़ से इसका उद्गम स्थल है और इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देख लेते हैं रावी नदी को। रावी नदी का उद्गम स्थल हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे से है और इसका मुहाना चिनाब नदी में है और ऋग्वैदिक काल में इसका नाम परुसड़ी था। नेक्स्ट देख लेते हैं चिनाब नदी को। चिनाब नदी का उद्गम स्थल हिमाचल प्रदेश में बारालाचाला दर्रे के पास है और चिनाब नदी दो नदियां चंद्र और भागा के मिलने से बनती है। इसका इसका मुहाना सिंधु नदी में है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तिब्बत में बहने वाली नदी सांगपो निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती है?
Option A Assam, option B Sikkim, option C Arunachal Pradesh, option D Manipur. तो तिब्बत में बहने वाली सांगपो ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो नदी कहते हैं और यह किस भारत में किस राज्य से प्रवेश करती है? ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश, जिसके बाद इसका नाम दिहांग पड़ जाता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी है। Option A Krishna, option B Kaveri, option C Godavari, option D Brahmaputra. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण असम राज्य में करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? ऑप्शन ए कृष्णा नदी, ऑप्शन बी कावेरी नदी, ऑप्शन सी गोदावरी नदी, ऑप्शन डी बेतवा नदी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी बेतवा नदी। बेतवा नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। तो बेतवा नदी को देखते हैं। बेतवा नदी का उद्गम स्थल है विंध्य पर्वतमाला, मध्य प्रदेश जिले से, और इसका मुहाना यमुना नदी में हमीरपुर जिले में होता है। नेक्स्ट देखते हैं कावेरी नदी को। कावेरी नदी का उद्गम स्थल पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पर्वत से है और इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में है। इसे दक्षिण भारत की गंगा भी कहते हैं। इसे दक्षिण भारत की गंगा भी कहते हैं। इसकी सहायक नदियां हैं हेम हेमावती, भवानी, अमरावती, कावेरी। और कावेरी जल विवाद कर्नाटक और तमिलनाडु में है। कावेरी जल विवाद कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो हमारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को हमारे को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को साझा करें और कमेंट बॉक्स में हमें बताएं आपको यह वीडियो कैसी लगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस को बिहार का शोक कहा जाता है? Option A Gandak, option B Kosi, option C Son नदी, ऑप्शन डी गंगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कोसी। कोसी नदी, जिसका उद्गम नेपाल में हिमालय में त्रिवेणी से है।
और इसका मुहाना गंगा नदी गंगा नदी में है। इसे बिहार का शोक या मार्ग बदलने के लिए जानी जाती है। यह नदी मार्ग बदलने के लिए जानी जाती है। इस नदी को विनाशक नदी भी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं गंडक नदी। गंडक नदी का उद्गम स्थल नेपाल में धौलागिरी पर्वत से है। इसका मुहाना भी गंगा नदी में है और गंडक नदी को नेपाल में शालीग्राम के नाम से जानते हैं। और नेक्स्ट देख लेते हैं सोन नदी को। सोन नदी का उद्गम स्थल भी अमरकंटक पहाड़ से है और इसका मुहाना भी गंगा नदी में पटना जिले में है। दक्षिण की ओर से यमुना के बाद यह दूसरी नदी है जो गंगा नदी में आकर मिलती है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए जानी जाती है? ऑप्शन ए नर्मदा नदी, ऑप्शन बी कोसी नदी, ऑप्शन सी सोन नदी, ऑप्शन डी यमुना नदी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कोसी नदी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन एक विनाशक नदी कहलाती है? ऑप्शन ए नर्मदा नदी, ऑप्शन बी कोसी नदी, ऑप्शन सी तापी नदी, ऑप्शन डी गंडक नदी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कोसी नदी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? Option A Son, option B Gandak, option C Hooghly, option D Damodar. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी दामोदर। दामोदर नदी को देख लेते हैं। इसका उद्गम स्थल छोटा नागपुर पठार झारखंड से है और इसका मुहाना हुगली नदी में पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट देख लेते हैं हुगली नदी को। हुगली नदी का उद्गम स्थल गंगा की एक शाखा है और हुगली नदी को विश्व की सबसे विश्वासघाती नदी भी कहते हैं और हुगली नदी का मुहाना बंगाल की खाड़ी है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एक मोटिवेशन, असंभव कुछ भी नहीं है, बस संभव बनाना चीज़ों को कठिन होता है। जी हाँ दोस्तों, असंभव कोई भी चीज़ नहीं होती, अगर हम कोशिश करें तो हर चीज़ संभव हो सकती है। बस उसे संभव बनाने में हमें परिश्रम करना पड़ेगा, हमें कठिनाइयाँ होती हैं, लेकिन फिर भी हमें हार नहीं माननी चाहिए और उसे संभव बनाने का हर प्रयत्न करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, आई होप यह वीडियो आपको अच्छी लगे और यदि यह वीडियो आपकी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे दो प्रमुख नदियां कौन सी हैं जो अमरकंटक पठार से निकलती हैं परंतु वे अलग-अलग दिशाओं में बहती हैं? ऑप्शन ए चंबल और बेतवा, ऑप्शन बी चंबल और सोन, ऑप्शन सी नर्मदा और सोन, ऑप्शन डी नर्मदा और बेतवा। तो इसका सही आंसर होगा अमरकंटक पठार से तीन नदियां निकलती हैं, सोन नदी, नर्मदा नदी और महानदी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी नर्मदा और सोन नदी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और नेक्स्ट क्वेश्चन है, तवा किसकी सहायक नदी है? Option A Narmada, option B Tapi, option C Mahanadi, option D Godavari. तो तवा नदी नर्मदा नदी की सहायक नदी है, ऑप्शन ए नर्मदा नदी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? Option A Mahanadi, option B Brahmani, option C Vaitarani, option D Damodar. तो इसका सही आंसर होगा ब्राह्मणी नदी। ब्राह्मणी नदी को उड़ीसा का शोक कहते हैं। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबल नदी का उद्गम स्थल है। ऑप्शन ए नाग पहाड़ी, ऑप्शन बी जनापा पहाड़ी, ऑप्शन सी ब्रह्मगिरी पहाड़ी, ऑप्शन डी अमरकंटक पठार। तो इसका सही आंसर होगा चंबल नदी का उद्गम स्थल जनापा पहाड़ी और चंबल नदी का मुहाना यमुना नदी में इटावा जिले में है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की लवण नदी के नाम से जानी जाती है। Option A Mahi, option B Luni, option C Banas, option D Sabarmati. तो लवण नदी के नाम से लूनी नदी, ऑप्शन बी लूनी नदी को जानते हैं। और लूनी नदी कहाँ से निकलती है? अरावली पर्वत से, और यह कच्छ का रण में चली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारी, प्रायद्वीपीय भारत की निम्न नदियों में से कौन सी तीन से विशिष्ट रूप से भिन्न है? Option A Narmada, option B Kaveri, option C Narmada Krishna, option D Godavari. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए नर्मदा नदी। क्यों? क्योंकि यह अरब सागर में गिरती है, पहली बात। दूसरी, यह पश्चिम की ओर बहती है, नर्मदा नदी पश्चिम की ओर बहती है। तीसरी, नर्मदा नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है और कावेरी, कृष्णा और गोदावरी नदी डेल्टा का निर्माण करती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? Option A Narmada, option B Tapi, option C Mandovi, option D Mahanadi. तो इसका सही आंसर होगा option D Mahanadi. Mahanadi estuary अर्थात ज्वार नदमुख का निर्माण नहीं करती है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी अपने मुहानों पर डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? ऑप्शन ए गोदावरी नदी, ऑप्शन बी तापी नदी, ऑप्शन सी कावेरी नदी, ऑप्शन डी महानदी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी तापी नदी। तापी नदी अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। तापी नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से नहीं निकलती है? Option A Godavari, option B Narmada, option C Tawa, option D Son. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गोदावरी। गोदावरी नदी पश्चिमी घाट के त्र्यंबक पठार से निकलती है, न कि अमरकंटक पठार से। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदी युग्मों में से कौन ज्वार नदमुख का निर्माण करती है? ऑप्शन ए नर्मदा एवं तापी, ऑप्शन बी गंगा एवं ब्रह्मपुत्र, ऑप्शन सी कृष्णा एवं कावेरी, ऑप्शन डी कृष्णा एवं गोदावरी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए नर्मदा और तापी नदी। दोनों नदियां ज्वार नदमुख का निर्माण करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी रिफ्ट घाटी से होकर बहती है? Option A Tapi, option B Godavari, option C Kaveri और ऑप्शन डी कृष्णा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए तापी नदी। तापी नदी रिफ्ट घाटी से होकर बहती है और ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी के मुहानों पर डेल्टा नहीं बनता? Option A Tapi, option B Godavari, option C Kaveri, option D Mahanadi. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए तापी नदी। तापी नदी के मुहाने पर डेल्टा का निर्माण नहीं होता। तापी नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? Option A Tapi, option B Narmada, option C Mahi, option D Sabarmati. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी नर्मदा नदी। नर्मदा नदी भारत के पठारी प्रदेश को दो भागों में विभाजित करती है। नर्मदा नदी सतपुड़ा और विंध्य पर्वत के मध्य से होकर बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है? Option A Godavari, option B Krishna, option C Kaveri, option D Narmada. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गोदावरी। गोदावरी नदी दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है। ठीक है दोस्तों, और चलते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? Option A Godavari, option B Krishna, option C Kaveri, option D Mahanadi. तो वृद्ध गंगा के नाम से गोदावरी नदी को जाना जाता है।
और इसे दक्षिण की गंगा के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आज का सेशन यहीं तक और थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हमें बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। और ठीक है दोस्तों, इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।